Hello students, welcome to Study Circle 2.0। So कैसे हैं आप सभी लोग? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। सो, दोस्तों यहाँ पर हम लोग जो है यूपीबीटी बोर्ड के लिए और उत्तराखंड बोर्ड दोनों के लिए ही यहाँ पे ड्राइंग हम लोग पढ़ रहे हैं। एंड ड्राइंग का नाम क्या है? तो उत्तराखंड बोर्ड में दोस्तों इसको public health engineering and irrigation engineering drawing के नाम से जाना जाता है, जो कि उनके फोर्थ सेमेस्टर में है। और हमारे यहाँ पे बी टी यू पी में यानी उत्तर प्रदेश में ये WWE drawing के नाम से जानी जाती है, जो कि सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के फिफ्थ सेमेस्टर में होती है। ठीक है, तो जो ये ड्राइंग हम पढ़ रहे हैं दोस्तों, इसमें हमारा सीवर चल रहा है और सीवर में हम लोग दो lecture आपको दे चुके हैं, जिसमें पहले में हमने बेड सपोर्ट के बारे में जाना था, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके बाद दूसरा दोस्तों हमने एक क्वेश्चन करा था एस डब्ल्यू पाइप सीवर का, जो कि था सैडल टाइप बेड सपोर्ट के साथ। और आज जो क्वेश्चन लेके आए हैं वो भी एस डब्ल्यू पाइप सीवर का ही है, लेकिन ये हंचिंग टाइप बेड सपोर्ट के साथ है। तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन में बोला गया है, और ये भी बता दें कि जो बी टी यू पी वाले बच्चे हैं या फिर जो उत्तराखंड बोर्ड के बच्चे हैं, अगर वो अपने सेमेस्टर से रिलेटेड और भी सब्जेक्ट देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पर जाकर के प्ले लिस्ट जरूर चेक करें। ठीक है, जो क्रिएटेड प्ले लिस्ट है उसमें आपको और भी सब्जेक्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। क्वेश्चन में बोला है draw the X section of a stone ware pipe sewer on cement concrete foundation with hunching type bed support. तो यहाँ पे कैसा बेड सपोर्ट लेना है तुम्हें? हंचिंग टाइप। ठीक है, तो हंचिंग टाइप कैसा होता है ये हम बता चुके हैं आपको। ये डेटा है आपका, क्योंकि ठीक है, तो ये डेटा आपको याद करना हो सकता है या आपके एग्जाम में आ भी सकता है। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा चांस तो यही रहते हैं कि आपको डेटा वो नहीं देगा। ठीक है, तो आपको याद करके जाना पड़ेगा। तो आपको कुछ भी नहीं करना, सीवर पाइप का डाया याद करना होता है, उसकी थिकनेस और सॉकेट की थिकनेस, बस इससे ज़्यादा कुछ याद ही नहीं करना होता है। ठीक है, चलिए तो दिया है dia 200 M M, thickness of S W pipe 18 M M, thickness of socket 20 M M, earth filling करनी है हमें 1200 एम एम की। ठीक है, तो इन सबको पहले हम स्केल में चेंज कर लेते हैं ताकि हमें बार बार यहाँ पर कैलकुलेटर का यूज़ ना करना पड़े। ठीक है, तो पहले मानो इसके लिए एक स्केल। तो दोस्तों मैं यहाँ पर जो स्केल मान रहा हूँ वो स्केल में मान रहा हूँ वन अपॉन फाइव की। ठीक है, चलिए तो अब सबको डिवाइड कर लीजिएगा। तो देखिए मैं अगर इसको पाँच से डिवाइड करूँगा तो कितना आएगा, चालीस एम एम, यानी ये मेरा हो जाएगा चार सेंटीमीटर। ठीक है, इतना तो आप माइंड में ही कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, इसमें अगर इसको कैलकुलेट करूँगा मैं, ये वाला जो बीस एम एम है तो ये मेरा कितना आएगा, पाँच से मुझे डिवाइड करना है तो मेरा ये चार एम एम आ जाएगा। ठीक है, और अठारह को अगर आपको कैलकुलेटर से करना है तो ये कर लीजिए। देखिए अठारह डिवाइडेड बाई जब फाइव करोगे तो ये three point six M M आएगा। इसका जो स्केल आएगा कितना आएगा, थ्री पॉइंट सिक्स एम एम। ठीक है, और ये बारह सौ है तो इसको कर लो, बारह सौ डिवाइडेड बाई फाइव, तो ये तुम्हारा आ जाएगा दो सौ चालीस एम एम, यानी कि तुम्हारा चौबीस सेंटीमीटर। ठीक है, तो मैंने एक साथ सारी जो वैल्यूज़ हैं उनको कैलकुलेट कर दिया है स्केल में। अब मुझे ये बार बार कैलकुलेटर यूज़ नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए तो अब इसको साइड में रखते हैं। अब सबसे पहले हम देखते हैं डाया। तो डाया कितना है, चार सेंटीमीटर। तो सबसे पहले आप डाया ले लीजिए, कितना, चार सेंटीमीटर। तो अब आपको पहले तो रेडियस लेना पड़ेगा, कितना, दो सेंटीमीटर का। तो दो सेंटीमीटर का रेडियस ये लेंगे इस तरीके से, और लेने के बाद ऐसे आप क्या करेंगे, इसको बनाएंगे।
तो ये आपने बनाया, ठीक है। तो ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, डाया हो जाएगा। अब इसके बाद तुम्हें थिकनेस लेनी है सीवर पाइप की, तो थिकनेस ऑफ सीवर पाइप तुम्हें दिया है थ्री पॉइंट सिक्स, स्केल की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो तुम्हें क्या करना है, इसी डिस्टेंस में three point six M M और बढ़ा लेना है। कितना, अभी दो था थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है, तो लगभग के ये फोर एम एम के करीब आएगा। तो तुम्हें ऐसे बढ़ा लेना है और बढ़ाने के बाद इसको ऐसे बनाना है, ठीक है। तो ये तुम बना चुके हो, ठीक है। अब तुम्हें लेना है सॉकेट, तो सॉकेट जो तुमको लेना है इसी डिस्टेंस में जो तुम ये अभी लिए थे, ठीक है, कितना था, लगभग चौबीस एम एम के करीब, ठीक है। उसी डिस्टेंस को लिए रहना है, मतलब ये डिस्टेंस तुमको लिए रहना है ऐसे ये वाली। और अब सॉकेट को और इसमें ऐड कर देना है, तो सॉकेट तुम्हें कितना ऐड करना है दोस्तों, चार एम एम, ठीक है, कितना, चार एम एम, ये एम एम है, मीटर नहीं है, ठीक है, ये चार एम एम है तुम्हारा। तो चार एम एम तुम और बढ़ा लोगे तो ये चौबीस के बाद तुम्हारा अट्ठाईस के करीब हो जाएगा, ठीक है। तो ये तुम इस तरीके से इसको बढ़ा लो, इस तरीके से। और बढ़ाने के बाद अभी तो मैं पेंसिल से बना रहा हूँ फिलहाल, क्योंकि मुझे पता नहीं है मुझे डॉटेड कितना करना पड़ेगा, तो इसलिए मैं इसको अभी पेंसिल से बना रहा हूँ फिलहाल ऐसे, ठीक है। चलिए इतना आपने कर लेना है। अब देखिए आगे की प्रोसीजर क्या रहेगी आपकी, तो आपको सबसे पहले इसमें थोड़ा सा डायमेंशन करनी है। तो मेरा ब्लू पेन कहाँ चला गया, ठीक है। और देखिए मैं पेन का यूज़ कर रहा हूँ, आपको नहीं करना, ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है, ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। चलिए मैं रेड पेन से ही कर देता हूँ, मुझे नहीं मिल रहा है अभी, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, इंटरनल डाया है। जब डाया के बारे में ना कहा जाए कैसा डाया है, तो वो इंटरनल डाया ही होता है। तो ये कितना है, दो सौ एम एम फाइव, ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ तक। चलिए अब दोस्तों क्या करना है, एम डी को सेट करिए बिल्कुल ज़ीरो पे इस तरीके से। और अब तुम क्या करो, यहाँ से ये जो तुम थिकनेस देख पा रहे हो सीवर पाइप की, चलिए दोस्तों थोड़ा सा जो चीज़ें हम लोग यहाँ पे बना चुके हैं दोस्तों उसको थोड़ा सा दोबारा रिपीट करते हैं, क्योंकि अभी मैंने देखा कि वीडियो ब्लर हो गया था, ठीक है ना। एक्चुअल में आपको देख नहीं रहा था, थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा। तो देखिए हमने ज़्यादा विशेष कुछ किया नहीं है, ठीक है, कुछ चीज़ें हैं। देखिए मैंने वीडियो अभी देखा है तो मैं देखिए थिकनेस तक तो आपको दिखा चुका था, लेकिन जब मैंने सॉकेट की थिकनेस बनाई, देखिए कैसे बनाई है, आप प्लीज़ देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो जो थिकनेस ऑफ सॉकेट थी वो हमारी चार एम एम हमको लेनी थी, ठीक है। यहाँ तक हम कितना ले चुके थे, लगभग हमारा जो चौबीस एम एम होता है वो, तो हम इसमें चार एम एम और बढ़ा लेते। देखिए जो हमने यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस ली थी ये वाली, ठीक है, ये वाली, इसमें हम चार एम एम और बढ़ा लेते ऐसे, और एक कंप्लीट सर्किल ऐसे बना देते, ठीक है। और ये हमने पेंसिल से इसलिए बनाया क्योंकि इसमें हम डॉटेड करते हैं कुछ, है ना, जो जो हमारा फाउंडेशन के नीचे छिप जाता है, तो वो हम दिखाए थे, ठीक है। तो इसलिए इसको हम लोग बना दिए हैं पेंसिल से, और ये डाया दिखाया मैंने, बस इतना करा है, ठीक है, तो समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे क्या करने वाले थे तो वो सुनिएगा, ठीक है। मैंने देखा वीडियो ब्लर है तो बेनिफिट ही नहीं है कोई बनाने का, तो मैंने उसको फिर रोक करके दोबारा जो है आपको बता दिया है जो चीज़ें मैं यहाँ पे कर चुका था, ठीक है। चलिए अब दोस्तों आपको क्या करना होता है, यहाँ से 15 सेंटीमीटर, यहाँ से 15 सेंटीमीटर, नीचे भी 15 सेंटीमीटर की डिस्टेंस लेनी होती है, ठीक है। तो 15 सेंटीमीटर और 5 से डिवाइड करना है तो आपका कितना हो जाएगा, 3 सेंटीमीटर यहाँ पे, ठीक है। तो 3 सेंटीमीटर आप क्या करेंगे, अपना जो स्केल होगा उसमें लेंगे।
और ये आपको कहाँ से लेना है, ये थिकनेस होती है यहाँ से, ठीक है। तो ये देखिए वन टू एंड थ्री, तो ये आपका पॉइंट यहाँ पे आएगा, यहाँ से लेना इस पॉइंट से, ठीक है। अब यहाँ पे जो सेंटर होगा तो सेंटर से तुम्हें यहाँ बाहर की ओर जाना है, तो देखो वन टू एंड ये थ्री, तो इस जगह पे आएगा, ठीक है। एंड यहाँ से कहाँ से ले लोगे आप लोग, हम्म, इस जगह से, ठीक है। ये एक सेकंड, हाँ ये देखिए यहाँ से, ठीक है। सेंटर को भी मेंटेन करना है, ठीक है। तो यहाँ से नाइन से ये वन टू एंड ये थ्री, तो ये तुम्हारा यहाँ आ जाएगा इस जगह पे, ठीक है। और अब तुम क्या करोगे, इसको मैच करा दोगे ऐसे, इस पॉइंट से ऐसे तुम मैच कराओगे इसको, इसको और इसको लाओगे ऊपर से नीचे की ओर, इसको तुम लाओगे ऐसे नीचे की ओर, कुछ इस तरीके से, ठीक है, समझ रहे हो। और फिर आगे क्या करना होता है, तो अगर आप लोगों ने दोस्तों यहाँ पर जो हमारा आ, कह सकते हैं दोस्तों हंचिंग टाइप बेड सपोर्ट होता है वो पढ़ा होगा जब मैंने बताया है तो कैसे बनाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। ये जो हम यहाँ तक लाइन लेके आए हैं इसको हम टॉप से मिलाते हैं, ठीक है। किससे मिलाते हैं, टॉप से। तो देखिए टॉप से आपको कैसे मिलाना है, इस तरीके से इसको सेट करना है और इसको यहाँ से लेके जाना है टॉप तक, इस तरीके से, ठीक है। पिछले वीडियो में जब हम बेड सपोर्ट आपको रफली बना करके बताए थे तो वो कैसे भी बनाए हो, बस मेन डिफरेंस आपको क्रिएट किया था कि इसमें कहाँ तक कंक्रीट लेके जाएंगे, इसमें कहाँ तक लेके जाएंगे, लेकिन जो बिल्कुल एक्यूरेट ड्राइंग होती है कैसे बनाई जाती है वो आपको यहाँ पे समझ में आएगी, ठीक है। तो इसको ऐसे तुम लेके जाओगे, ठीक है, समझ में आ गया ना। चलिए अब इसमें पूरे में तुम कर दोगे कंक्रीटिंग, ठीक है। तो अब तुम्हें समझ में आएगा कि कितना हमें सॉकेट वाली ये जो लाइन हम आउटर खींचे कितनी डॉटेड करनी है। तो जितनी फाउंडेशन के अंदर आ गई है ये पूरा डॉटेड होगा। तो पहले यहाँ पे फाउंडेशन बना दो आप जल्दी से, आ, उसकी सिंबल बना दो, ठीक है। ये फाउंडेशन है तो ये फाउंडेशन के तुम सिंबल जल्दी से बनाओ इसमें पूरे में यहाँ से लेकर के यहाँ तक मैं बनाता हूँ वीडियो पॉज करके, ठीक है, लॉन्ग ना हो। देखिए तो इस तरीके से ये पूरा फाउंडेशन में हमने सिंबल्स दिखा दिए कंक्रीट के, ठीक है। और ये कैसी है, हंचिंग टाइप, ठीक है। अब दोस्तों जो सॉकेट वाली ये लाइन तुम खींचे हुए थे ऐसे, इसको तुम डार्क करोगे, जो ऊपर है उसको डार्क करोगे ऐसे, ये देखो यहाँ तक, यहाँ तक तुम इसको डार्क करोगे यहाँ तक। अब तुम इसको जितना अंदर है कंक्रीटिंग के अंदर उसको तुम डॉटेड करोगे ऐसे, ठीक है। आप देखो मैं बाएं हाथ से भी ड्राइंग बना रहा हूँ, ये देखो तो ये अंदर वाली लाइन पूरी डॉटेड है, क्यों है सबको दिख रहा है, ठीक है। चलिए तो ये आपका इस तरीके से पूरा कंप्लीट होता है दोस्तों। बस अब आपकी यहाँ पे फिलिंग बची हुई है, तो फिलिंग आपको कितनी लेनी है, चौबीस सेंटीमीटर। तो चौबीस सेंटीमीटर तो बेसिकली बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो आपको सेंटर पॉइंट लेना है और यहाँ से चौबीस सेंटीमीटर ऊपर जाना है, बट आप नहीं जा पाएंगे क्योंकि इतना आपका ड्राइंग शीट बड़ा है ही नहीं। तो फिर आप क्या करेंगे, इसको कटिंग लाइन से दिखाएंगे ऐसे, इस तरीके से इसको कट करके दिखाएंगे आप, इस तरीके से, ठीक है। ये तुम कट करके दिखाओगे और ये तुम्हारा जी एल हो जाएगा। अब तो ब्लर नहीं हो रहा है ना, बिल्कुल ब्लर नहीं होना चाहिए। होता क्या है ना, यहाँ ड्राइंग बनाने में ध्यान दे देते हैं तो ऊपर नहीं देख पाते हैं और वो ब्लर हो जाता है। चलिए ये देखो तुम ग्राउंड लेवल, तुम्हारा ये रोड लेवल है, जो भी तुम इसको बोलना चाहो, तुम इसमें दौड़ भी सकते हो, साइकिल भी चला सकते हो। चलो ठीक है, इतना तुम कर लिए, इतना तुम कर लिए, और तो कुछ इसमें दिया नहीं था, ये तो कल वाला क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए तो इतना तुम कर लिए। अब देखो ये थोड़ा सा इसका नेमिंग कर दो तुम, यहाँ कितना था ये बारह सौ एम एम, बारह सौ एम एम का ये क्या है, अर्थ फिलिंग, ये क्या है तुम्हारा अर्थ फिलिंग, ठीक है। और जो तुम यहाँ से यहाँ तक का ये डिस्टेंस लिए हुए हो, ये जो तुम डिस्टेंस लिए हुए हो यहाँ से यहाँ तक का, ये कितना है, पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है ना। इस साइड भी ये पंद्रह सेंटीमीटर है। चलिए और देखिए अगर स्टोन वेयर पाइप जब आपके एग्जाम में आता है तो अगर वो ये कहता है कि आपको इस टाइप का बेड सपोर्ट लेके बनाना है तो फिर वही लेके बनाना पड़ेगा। अगर नहीं आता है, सीधा बोल देता है आपको एक एस डब्ल्यू पाइप सीवर बनाना है, तो फिर आप किसी भी तरीके से बना सकते हो, मतलब बेड सपोर्ट कैसे भी ले सकते हो आप, ठीक है। उसमें फिर आपको यहाँ पे डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए अब इसकी थोड़ी नेमिंग करते हैं। तो ये क्या है हमारा, ये है हमारा हंचिंग टाइप। देखो ये क्या है, हंचिंग टाइप। अब इसका हिंदी मुझे याद नहीं है फ़िलहाल अभी, ठीक है, मैंने जब इनका वीडियो दिया था तब बता दिया था, ठीक है। तो ये क्या है, hunching type cement concrete bed support, ठीक है। और ये तुम्हारा क्या है, अभी इसमें हैचिंग बची हुई है ना, तो हैचिंग भी कर देते हैं। चलिए जल्दी से 45 डिग्री पे घुमा करके ऐसे, जो तुम्हारा ये पाइप है ना उसमें तुम्हें हैचिंग करनी होती है ऐसे।
ठीक है, तो तुम ये हैचिंग कर दिए और ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, कितना है इसका थिकनेस एस डब्ल्यू पाइप का, अट्ठारह एम एम, तो ये अट्ठारह M M thick S W pipe, ठीक है। और ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, सॉकेट कितना है, बीस एम एम थिक, ये सॉकेट है, ठीक है ना। चलिए, तो इस तरीके से ये तुम्हें बनाना था और ये तुम्हारा पूरा का पूरा कंप्लीट भी हो चुका है, ठीक है। चलिए, तो इतना सभी को समझ में आ गया होगा, ठीक है। और अगर तुम बेस कैलकुलेट करना चाहो, देखो जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में नहीं कराया था, तुम इसको कैलकुलेट करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। ये कितना होगा पूरा का पूरा, अगर तुमसे ये पूछ ले कि जो तुम यहाँ पे खाई खोदे हुए, मतलब जो ट्रेंच बनाए हुए हो, ट्रेंच का ब्रेथ कितना है, ये तुमसे कोई पूछ ले ये पूरा, तो देखो कितना है ये पूरा तुम कैलकुलेट कर लो। मतलब तुम यहाँ से यहाँ तक आ जाओ पंद्रह सेंटीमीटर, फिर थिकनेस ले लो सीवर पाइप की, फिर उसका डाया ले लो, फिर उसकी थिकनेस ले लो, फिर ये तुम पंद्रह सेंटीमीटर ले लो, तो तुम्हारा आ जाएगा, ठीक है। चलिए ऑन करते हैं, तो ये पंद्रह और पंद्रह दो बार ले लो तो तीस तो ये हो जाएगा। ये चलिए सीक्वेंस में चलते हैं, पंद्रह तो पंद्रह सेंटीमीटर, या आपको इसको डेढ़ सौ एम एम बोल सकते हो, ठीक है। इसके बाद प्लस, प्लस तुम्हें क्या करना है, ये जो थिकनेस है सीवर पाइप की, तो सीवर पाइप की थिकनेस कितनी, अट्ठारह एम एम, तो तुम अट्ठारह एम एम यहाँ पे ले लो, ठीक है। अट्ठारह एम एम हो गया तुम्हारा, प्लस दो सौ एम एम का डाया है तो दो सौ एम एम तुम ये ले लो, प्लस फिर से तुम थिकनेस ले लो अट्ठारह एम एम की, ठीक है, प्लस अब तुम फिर से ये पंद्रह सेंटीमीटर यानी डेढ़ सौ एम एम ले लो, तो ये तुम्हारा आएगा पाँच सौ छत्तीस एम एम, यानी कि तुम इसको बोल सकते हो fifty three point six centimetre, fifty three point six centimetre, ठीक है। फिर से एक बार कैलकुलेट कर लेते हैं जल्दी से। तो देखो ये तुम्हारा डेढ़ सौ एम एम प्लस अट्ठारह एम एम प्लस ये दो सौ एम एम प्लस अट्ठारह और प्लस डेढ़ सौ प्लस अट्ठारह प्लस डेढ़ सौ, चलिए बिल्कुल सही है, पाँच सौ छत्तीस एम एम, या तुम इतना ये बोल सकते हो, ठीक है। तो ये क्या है, ब्रेथ ऑफ ट्रेंच, जिसको हम खाई कहते हैं, ठीक है। खाई मतलब समझते हो ना, कहते हैं गाड़ी खाई में गिर गई, तो वही है ये। चलिए तो ये तुम्हारा हो जाएगा। और ये क्या कंप्लीट हो गया तुम्हारा, ये तुम्हारा कंप्लीट हो गया एक्स सेक्शन। तुम्हें ये दिख भी रहा है ना दोस्तों? तुम्हें ये नहीं दिख रहा होगा जो मैं लिख रहा हूँ नीचे, तो चलिए थोड़ा सा कोशिश करते हैं कि आपको दिखा दें। वैसे अभी तो नहीं दिख रहा है, चलिए अब दिख जाएगा। X section of S W pipe sewer with haunching type, ठीक है, with haunching type bed support. चलिए तो ये तुम्हारा पूरा क्वेश्चन यहाँ पे फिनिश होता है। तुमको एक काम और करना है, यहाँ पे जो स्केल तुम लिए थे वो तुम्हें स्केल यहाँ पे लिख देना है वन अपॉइंट फाइव की। और ये कलर पेन तुम यूज़ ना करना, वरना एग्जामिनर तुम्हारे दबा के नंबर काटेंगे, ठीक है, ये तुम थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। तो तुम्हें केवल पेंसिल का यूज़ करना, सिर्फ मैं ये इसलिए बना रहा हूँ ऐसा ताकि तुम इसको समझ पाओ बहुत अच्छे तरीके से। चलिए तो ये दूसरा क्वेश्चन भी हमारा एस डब्ल्यू पाइप का खत्म हुआ। एक क्वेश्चन और आएगा, ठीक है, जो कि एन केसिंग टाइप का होगा, और फिर इसके बाद एस डब्ल्यू पाइप खत्म, इसके बाद फिर हम शुरू करेंगे दोस्तों आर सी सी, ठीक है, जो R C C pipe sewer होगा उसका ड्राइंग, ठीक है। फिर इसके बाद मेसनरी शुरू कर देंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है, खास करके जो हमारे उत्तराखंड बोर्ड के बच्चे उनके लिए ये क्या थोड़ा भी बेनिफिशियली है या नहीं, ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों हमारी यूपीबीटी के जो बच्चे हैं वो तो हमसे काफ़ी टाइम से जुड़े हुए हैं, बट आप तक ये जो वीडियोस है कहाँ तक पहुँच रहे हैं ये आप ज़रूर बताएं, ठीक है। और आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ करके कि आप अधिक से अधिक दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, ताकि जो हमारे उत्तराखंड बोर्ड के बच्चे हैं वो भी अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर बहुत ही अच्छे कंटेंट के साथ कर सकें, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं बहुत ही जल्द जो हमारा इसका अगला वीडियो होगा उसमें। Thank you.